नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राज मोहन तिवारी। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे खास प्रोग्राम खबरों से खबरदार में। देखिए, बिहार की राजनीति लोकसभा चुनाव की समाप्ति के बाद काफी ज्यादा गर्म दिखाई दे रही है। एनडीए हार की समीक्षा कर रहा है, खासकर बीजेपी जिन सीटों को जीत सकती थी आखिरकार वहां कैसे हार मिल गई। पार्टी कार्यालय में तमाम जो बीजेपी के विधायक हैं, एमएलसी हैं, जो कैंडिडेट थे वो पहुंचे हुए हैं और बैठक अभी भी लगातार चल रही है। वहीं दूसरी तरफ जो बड़ी बात उपेंद्र कुशवाहा के तरफ से की गई है और उसमें उन्होंने कहा है कि देखिए, जो गुप्त बातें हैं, जो बैठकों में बातें होती हैं वो मीडिया में नहीं आनी चाहिए, क्योंकि जो बीजेपी के नेता हैं वो बैठक में ये कहते सुनाई दे रहे हैं कि जदयू का वोट बीजेपी को ट्रांसफर नहीं हुआ। विस्तार से इस पर हम भी हम बातचीत करेंगे, लेकिन इसके अलावा एक खबर और उपेंद्र कुशवाहा पर ही, क्योंकि अब राज्यसभा जाने की उनकी चर्चा काफ़ी ज़्यादा छिड़ गई है। अब किस सीट पर जाएंगे, दो साल वाले या चार साल वाले, इसको लेकर सुगबुगाहट बढ़ी हुई है। फिर हम बात कर लेते हैं पप्पू यादव की। बीते कुछ दिनों से काफ़ी ज़्यादा उनकी चर्चा इसलिए चल रही है क्योंकि रंगदारी मामले में उन पर एफआईआर हुआ और आज पूर्णिया के कोर्ट से उन्हें बेल मिल गई है। लेकिन पप्पू यादव को लेकर केवल चर्चा इसी की नहीं है, पप्पू यादव रुपौली विधानसभा के उपचुनाव में भी खूंटा गाड़ दिए हैं, क्योंकि आज रुपौली पहुंचे थे और वहां पर अपने तमाम कार्यकर्ताओं और समर्थकों के साथ बड़ी बैठक की है उन्होंने, और कहा जा रहा है कि हो सकता है वो अपना कैंडिडेट भी इस उपचुनाव में बीमा भारती, राजद और एनडीए के सामने खड़ा कर दे। पूर्णिया से लोकसभा चुनाव जीतने के बाद काफ़ी ज़्यादा एक्टिव मोड में वो दिखाई दे रहे हैं। तो चर्चा करने के लिए हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार रवि रंजन जी हैं, वरिष्ठ पत्रकार प्रवीण बागी हैं। सबसे पहला सवाल तो बीजेपी के जो समीक्षा बैठक चल रही है, अभी समीक्षा बैठक से क्या निकल कर आएगा? उपेंद्र कुशवाहा कह रहे हैं कि अंदर की बात को बाहर क्यों ला रहे हैं, बड़ा गड़बड़ हो जाएगा एनडीए में।
ये देखिए, स्वाभाविक बैठक है। भाजपा जैसी पार्टियां हर चुनाव के बाद या हर बड़े कार्यक्रम के बाद समीक्षा बैठक करती हैं और उसमें कहाँ कमी रह गई, कहाँ अच्छा हुआ, कहाँ सुधार की ज़रूरत है, इस पर खुले मन से चर्चा होती है और विचार विमर्श होता है कि कैसे और इसको बेहतर किया जा सकता था।
हम्म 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 हम्म
तो उसी क्रम में ये भी बैठक है। चुनाव में चूँकि भाजपा का प्रदर्शन बहुत अच्छा नहीं रहा, एनडीए का भी प्रदर्शन बहुत अच्छा नहीं रहा, सीटें गंवानी पड़ी, तो उस पर चर्चा हुई होगी और लोगों ने कहा होगा, हार की वजह बताई गई होगी।
हम्म हम्म
उसमें एक वजह ये भी जिसकी आप चर्चा कर रहे हैं कि आ, जदयू का वोट ट्रांसफ़र नहीं हुआ भाजपा को, तो वो तो कोई गोपनीय बात है नहीं, ये तो सार्वजनिक है।
जदयू का जो हम्म। हम्म।
सब लोगों ने देखा कि औरंगाबाद में क्या हुआ, लोगों ने देखा कि ये आरा में क्या हुआ, लोगों ने ये भी देखा कि काराकाट में क्या हुआ, बक्सर में क्या हुआ, पूर्णिया में क्या हुआ।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये सब जगह लोगों ने देखा है कि क्यों पार्टी हारी है। और उसमें न सिर्फ जदयू का बल्कि भाजपा का वोट भी भाजपा के साथ नहीं आया, वो भी भाजपा से अलग हो गया।
नहीं हम्म। हम्म।
तो ये किसी पर आरोप प्रत्यारोप का की बात नहीं है, ये एक आपसी विमर्श की बात है।
हम्म।
उसमें अच्छा तो ये होता कि जदयू के नेताओं के साथ ही बैठक होती, तब उसमें ज़्यादा अच्छे तरीके से किसी निष्कर्ष पर पहुंचा जा सकता था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसमें कोई ऐसी बात नहीं है जो बाहर आ जाने से, जैसा कि उपेंद्र कुशवाहा कह रहे हैं, बवाल होगा और पार्टी में कटुता बढ़ेगी एनडीए में।
हम्म। हम्म।
तो इसमें जो भी नेता हैं वो सब जानते हैं कि क्या हुआ है चुनाव में, कैसे गड़बड़ी हुई है।
अब लोकसभा खत्म हो गया, बारी विधानसभा चुनाव की है और अगर बीजेपी के नेता खुलकर ये बोले कि जेडीयू का वोट ट्रांसफर नहीं हुआ तो कहीं ना कहीं जमीनी स्तर पर, ग्राउंड लेवल पर कार्यकर्ताओं के बीच एक रंजिश तो देखने को मिल सकती है और कोई एक दूसरे पर भरोसा ही जब नहीं करेगा तो साथ चुनाव कैसे लड़ेगा?
बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं और इसका असर निश्चित रूप से पड़ेगा जो उपेंद्र कुशवाहा कह रहे हैं।
हम्म।
और एक भारतीय जनता पार्टी के नेताओं में एक उतावलापन वो जो दिखता है और जो खुलकर सामने आ जाता है।
हम्म।
अभी हाल ही में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जब वहाँ गए दिल्ली में और ये बिहार में चर्चा छिड़ गई कि उनको टाइगर कहा गया, टाइगर अभी जिंदा है, और ये कहा गया कि वो किंग मेकर, जदयू के लोग कहने लगे कि वो किंग मेकर हैं।
हम्म। हम्म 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 जिंदा है। हम्म।
तो भारतीय जनता पार्टी के कद्दावर नेता ने, डिप्टी CM ने कहा कि कोई किंग मेकर नहीं है, जनता ने मैंडेट दिया।
हम्म। हम्म।
तो ये एक माने जहर घोलने की कोशिश भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता करते रहते हैं। तो निश्चित रूप से उपेंद्र कुशवाहा ने जो नसीहत दी है वो ठीक ही दी है। पार्टी के भीतर क्या कुछ चल रही है, समीक्षा बैठक में क्या कुछ हो रहा है और उस पर क्या कुछ एक्शन लिया जाएगा, उसको मीडिया में या जनता के बीच नहीं ही जाना चाहिए।
हम्म। हम्म हम्म।
ये तो तय है कि आरा की सीट भारतीय जनता पार्टी इसलिए हारी क्योंकि कुशवाहा मतदाताओं ने धोखा दिया, माने नीतीश कुमार के मतदाताओं ने धोखा दिया, वो लवकुश समीकरण जो था वो काम नहीं किया।
हम्म। लवकुश समीकरण। हम्म। हम्म।
काराकाट में राजपूत मतदाताओं ने वो वोट नहीं किया।
हम्म। हम्म।
इसी तरह से औरंगाबाद में हुआ।
औरंगाबाद में। हम्म। हम्म।
तो ये तो ठीक ही है कि जदयू के, और उस पहले भी ये कहा जा चुका, हम लोगों ने भी बातचीत में ये बातचीत की है कि जदयू कमज़ोर कड़ी साबित हो रही है।
हम्म।
400 के आंकड़े को पार करने में बिहार में अगर कुछ गड़बड़ी हुई तो निश्चित रूप से जदयू के वोटर्स ने भारतीय जनता पार्टी को सहयोग नहीं किया।
इसमें एक सवाल बड़ा बनता है कि जिस प्रकार के रिजल्ट आए हैं, हार जीत का मार्जिन कई सीटों पर बहुत ज़्यादा नहीं है। अब ऐसे में क्या माना जाए कि नीतीश कुमार के आने से बीजेपी को राहत मिली या नीतीश कुमार के एनडीए के साथ वापस लौटने से बीजेपी ने अपने पैर पे कुल्हाड़ी मार ली?
कुल्हाड़ी मार ली ये कहना ठीक नहीं होगा, मगर आने से दोनों दलों को फ़ायदा हुआ, दोनों दलों से फ़ायदा हुआ और बिहार में एक ताकत बन के उभरी।
हम्म। फायदा हुआ। हम्म। हम्म।
नहीं तो जो स्थिति थी, अगर नीतीश कुमार राजद के साथ होते तो भाजपा की स्थिति और बुरी होती और उसमें हो सकता था कि जदयू की स्थिति भी बुरी हो जाती, क्योंकि जदयू और राजद के जो मतदाता हैं वो दोनों अलग अलग मन मिजाज के लोग हैं, वो एक साथ मिक्स नहीं कर सकते हैं, तो उनमें टकराव होता।
हम्म। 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 बिल्कुल। हम्म।
और भाजपा और जदयू के जो मतदाता हैं वो स्वभाव से एक जैसे हैं।
जो अविश्वास पैदा हुआ है कि जेडीयू वोट ट्रांसफर कराने में नाकामयाब हो गई, क्या आगे आने वाले चुनाव तक ये अविश्वास खत्म होगा, क्या वो विश्वास बढ़ेगा या यही जो है वो एक बड़ी दूरी दोनों ही पार्टियों के बीच खड़ी कर देगा?
कुछ तो ज़रूर खटास आएगी और ये चर्चा यहाँ होगी, फिर इसके बाद ये प्रदेश कमेटी अपनी रिपोर्ट केंद्रीय कमेटी को भेजेगी, केंद्रीय कमेटी फिर जब कभी एनडीए की बैठक होगी उसमें उस पर विमर्श होगा।
हम्म। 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 हम्म।
मगर इसमें कुछ लोगों को चिन्हित भी किया जाएगा कि जिन्होंने विश्वासघात किया, हराने के लिए काम किया, उन पर हो सकता है कार्रवाई भी हो कुछ।
हम्म। हम्म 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 हम्म। हम्म।
तो ये एक रूटीन प्रक्रिया है, इससे कोई बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं होगा कि एनडीए टूट जाएगी या जदयू एकदम बिदक के खड़ा हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है।
हम्म।
हर चुनाव में ये खेल होता है, कुछ लोग खुश होते हैं, कुछ नाराज़ होते हैं, कुछ भीतरघात करते हैं, कुछ हराने के लिए, कुछ जिताने के लिए काम करते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये एक रूटीन टाइप से इसको लेना चाहिए।
हम्म।
और भाजपा की ओर से भी कोई ऐसा बड़ा आरोप नहीं लगाया गया है कि जैसे किसी बड़े नेता के इशारे पर ये सब किया गया।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
ये जो लोकल लेवल की राजनीति है, उस राजनीति के तहत ये सब हुआ कि यदि वोट शिफ्ट नहीं हुआ, ट्रांसफ़र नहीं हुआ, तो वहाँ ज़रूर कुछ खटास रही होगी, वो मतदाताओं में आपसी तालमेल की कमी रही होगी, जिसके चलते ये बात कही जा रही है।
हम्म। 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 देखिए, हम लोग जदयू के लौकुश समीकरण की तो चर्चा कर रहे हैं, लेकिन हमें यह भी ध्यान देने ध्यान देना जरूरी है कि उपेंद्र कुशवाहा भी एनडीए का ही हिस्सा थे। तो अगर उपेंद्र कुशवाहा कुशवाहा वोट बैंक को अपने साथ नहीं रख पाए, वो एनडीए की तरफ खींच कर नहीं ला पाए, तो फिर एनडीए में उनको कितनी अहमियत मिले? आखिरकार राज्यसभा अगर भेजने की चर्चा चल रही है तो किस बिना पर भेजा जाए?
नहीं, देखिए, उपेंद्र कुशवाहा कुशवाहा समाज के माने हुए नेता हैं और एनडीए नहीं चाहेगी कि उसकी पार्टी में कहीं कोई कमजोरी आए।
हम्म।
एनडीए का जो गठबंधन है और एनडीए का गठबंधन माने जदयू और भाजपा का तो एक सहज सहज गठबंधन है, सहज मेल है।
हम्म।
सत्रह अठारह सालों से पहले से ये गठबंधन चल रहा है।
हम्म हम्म।
उपेंद्र कुशवाहा उसमें एक ज़रूरी कड़ी है।
हम्म।
उपेंद्र कुशवाहा कुशवाहा मतदाताओं को भी अपने साथ लेके चलते हैं और वो माने हुए नेता हैं। जिस तरह से चिराग पासवान दुसाध समाज के माने पासवान समाज के माने हुए नेता हैं।
हम्म। हम्म।
तो उपेंद्र कुशवाहा को छोड़कर एनडीए कोई रिस्क लेना नहीं चाहेगी, इसलिए उनका महत्व कम नहीं हुआ है।
हम्म।
उपेंद्र कुशवाहा एक सुलझे हुए पॉलिटिशियन भी हैं।
हम्म।
हाँ, हालांकि बीच बीच में वो इधर उधर करते हैं, लेकिन उपेंद्र कुशवाहा एक ज़रूरी कड़ी है एनडीए में, इसलिए पार्टी उनको चाहेगी कि कोई महत्वपूर्ण पद देकर या उनको अपने साथ रखने के लिए और भी जो उपाय, एक तो चुनाव से पहले ही उनको कहा गया था कि एक एमएलसी का सीट उनको मिलेगा और एक टिकट उनको दिया गया, तो टिकट तो मिल गई और वहाँ से वो हार गए, तो एक एमएलसी का सीट उनके पास है।
हम्म। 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 एमएलसी। हम्म। हम्म। दिया गया। हम्म, हार गए। हम्म।
तो ये उम्मीद की जा रही है कि शायद इस बार जो राज्यसभा के सीट खाली हुए हैं बिहार में, उसमें किसी एक सीट पर उनको में भेजा जाए।
हम्म। नहीं, आ, आ, आप भी यकीन यही बात मानते हैं कि उपेंद्र कुशवाहा एनडीए के लिए जरूरी है, क्योंकि कुशवाहा वोट बैंक एनडीए की तरफ खींचने में तो वो कामयाब नहीं हुए।
देखिए, अभी जो स्थिति बनी है उसमें एक एक दलों को साथ जुड़े रखना ज़रूरी है, क्योंकि अगर वो एनडीए के साथ नहीं होंगे, एनडीए उनको साथ नहीं रखता है, वो राजद के साथ चले जाएंगे तो दो परसेंट चार परसेंट जो भी वोट बढ़ेगा वो फ़ायदा राजद को होगा।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो इसलिए एनडीए नहीं चाहेगी कि कोई भी साथी उसका सहयोगी अभी उससे अलग हो।
हम्म। हम्म।
और कुशवाहा भी कुछ वैसा नहीं कह रहे हैं कि वो अलग होने की बात भी नहीं कर रहे हैं, वो तो और मिलजुल करके और एक होने की बात कर रहे हैं, मजबूत बनाने की बात कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो हमको नहीं लगता है कि वो अलग जाएंगे या कोई उनको नाराज़गी है।
हम्म।
चुनाव में हार जीत तो लगी रहती है।
अब उपेंद्र कुशवाहा के पास एक एमएलसी की सीट एनडीए से जो मिली वो है, और दूसरा उनके राज्यसभा जाने की चर्चा है। आपको क्या लगता है दोनों में से किस पर वो जाते दिखाई दे रहे हैं, एमएलसी या राज्यसभा?
नहीं, वो तो राज्यसभा ही जाएंगे, केंद्र की राजनीति करेंगे और यहाँ अपने किसी सहयोगी को, विश्वस्त सहयोगी को एमएलसी के लिए भेजेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
और उनके लिए ये भी संभावना है कि राज्यसभा जाते हैं तो वहाँ मंत्री भी बन सकते हैं, क्योंकि कई एक पार्टी वाले जैसे जीतन राम मांझी जी हैं, एक सांसद बन के मंत्री बने।
अच्छा। हम्म। नहीं, अगर मंत्री बनाना ही होगा बीजेपी को तो वो अभी भी बना सकती थी, बाद में राज्यसभा भेज सकती थी।
हाँ, कर सकती थी ऐसा, कर सकती थी ऐसा, मगर इससे मैसेज अच्छा नहीं जाता कि एक तो आपने पंजाब के एक बिट्टू हैं कोई सरदार जी, उनको बनाया, वो भी चुनाव हार गए थे।
एक बड़ा मैसेज जाता है इससे। हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म।
फिर यहाँ से उपेंद्र कुशवाहा को बना लेते तो ये होता कि सारे हारे हुए लोगों को आप मंत्री बना रहे हैं, तो ये एक गलत उदाहरण भी होता।
हम्म।
तो इसलिए राज्यसभा जाएंगे, उसके बाद बन जाएंगे, दो चार महीना के बाद ही बने तो उससे कोई बहुत फ़र्क नहीं पड़ता है।
हम्म।
और अभी तो वहाँ खाली भी है पद, अस्सी केंद्रीय मंत्री हो सकते हैं, अभी इकहत्तर ही बने हैं, तो नौ पद अभी खाली हैं मंत्री के।
हम्म। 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 देखिए, उपेंद्र कुशवाहा को लेकर हमने चर्चा कर ली, लेकिन देखिए बिहार की सियासत में बीते कुछ दिनों से सबसे ज़्यादा चर्चा पूर्णिया के नवनिर्वाचित सांसद पप्पू यादव की हो रही है, क्योंकि रंगदारी मामले को लेकर उन पर एफआईआर हुआ और आज उनको कोर्ट से बेल मिल गई है। कितनी बड़ी जीत पप्पू यादव के लिए ये होगी?
पप्पू यादव के लिए ये एक बहुत बड़ी जीत है और उस समय जब रुपौली में उपचुनाव की घोषणा हो गई है, पप्पू यादव ने जीत के साथ ही आज अपनी एक बड़ी बैठक की है और गोलबंदी माने वोटर्स की गोलबंदी रुपौली में की है।
हम्म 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 रुपौली में की है। हम्म
तो ये तो मानना चाहिए कि राष्ट्रीय जनता दल के लिए एक बड़ी चुनौती बनकर पप्पू यादव खड़े हो गए हैं।
हम्म हम्म
उस इलाके में रुपौली में उपचुनाव को जीतने के लिए पप्पू यादव कोई बड़ा कदम उठा सकते हैं।
हम्म हम्म
आज की बैठक का मायने भी यही था कि पप्पू यादव जब चुनाव लड़ रहे थे लोकसभा का, तब तेजस्वी यादव ने उस इलाके में जितना जोर लगाया उनको हारने हराने के लिए, उतना जोर एक बार फिर वो रुपौली की विधानसभा के उपचुनाव में पप्पू यादव लगाएंगे तेजस्वी यादव को हराने के लिए।
हम्म हाँ हम्म हम्म हराने के लिए बिल्कुल।
तो ये निश्चित है कि पप्पू यादव एक बड़ा संकट बनके आरजेडी के लिए उस इलाके में तो निश्चित रूप से खड़े हैं और उसका कहीं ना कहीं आगे बिहार की राजनीति पर भी असर पड़ेगा। फिलहाल कांग्रेस से उनको खुलकर कोई समर्थन नहीं मिल रहा है, हालांकि कांग्रेस के बड़े नेताओं से वो मिलकर आए हैं, लेकिन निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर अपने किसी चहेते को खड़ा कर देंगे तो राजद के लिए बड़ी मुश्किल हो जाएगी।
हम्म देखिए, पप्पू यादव ने आज रुपौली विधानसभा के अंदर उपचुनाव को लेकर जो बैठक की और उसके बाद उन्होंने अपने सोशल मीडिया पेज पर जो पोस्ट किया वो भी हम आपको दिखा रहे हैं। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि किस तरीके से उन्होंने राजद को और लालू यादव, तेजस्वी यादव पर अप्रत्यक्ष तौर पर निशाना साधा है और कहीं ना कहीं वो एक नई राजनीति उस क्षेत्र में शुरू करने की बात कर रहे हैं। अब बीमा भारती को पटकनी तो वो लोकसभा चुनाव में दे ही चुके हैं, अब रुपौली में भी जो ये बैठक हो रही है, जाहिर तौर पर इतना इशारा तो साफ है कि राजद के खिलाफ जितना हो सकेगा हम करेंगे।
हाँ, वो तो चिढ़े हुए हैं ही। राजद ने जो जैसा व्यवहार किया चुनाव में उनके साथ, तो वो चिढ़े हुए हैं और वो नहीं चाहेंगे कि उस इलाके में कहीं भी राजद का उम्मीदवार जीते, तो स्वाभाविक रूप से उसके खिलाफ काम करेंगे, चाहेंगे कि उनका कोई समर्थक जीत कर आ जाए, निर्दलीय ही सही।
हम्म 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 आपको लगता है कि, कि जिस तरह खुद निर्दलीय उन्होंने चुनाव जीता है, उसी तरीके से अपना कोई वहां पर शागिर्द को वो चुनाव लड़ा सकते हैं?
बिल्कुल लड़ा सकते हैं, अगर कोई मजबूत उम्मीदवार मिल जाता है तो उसको लड़ाएंगे, नहीं तो जो विपक्ष की ओर से होगा, माने हाँ, एनडीए के तरफ से, उसको भी सपोर्ट कर सकते हैं।
हम्म हम्म एनडीए के तरफ से। हम्म हम्म हम्म
मगर ज़्यादा संभावना ये है कि वो अपना उम्मीदवार वहाँ लड़ा सकते हैं।
लड़ा सकते हैं।
तो इसमें यह है कि अपना उम्मीदवार देंगे तो फिर राजद के जीतने की संभावना भी बढ़ जाएगी।
हम्म हम्म
एनडीए का भी उम्मीदवार हो, इनका भी उम्मीदवार हो, तो वैसे में
अब पप्पू यादव और राजद की लड़ाई में बीमा भारती का राजनीतिक करियर खत्म होते दिखाई दे रहा है।
नहीं, राजनीतिक करियर ख़त्म नहीं होगा, वो फिर जीत के आ जाएंगी कभी।
अगर कहीं हार गई इस बार तो
आ, इस बार हार गई, फिर अगली बार जीत जाएंगी। तो राजनीति में लगता है ज़रूर कि अब इनका करियर खत, ख़त्म हो गया, मगर लोग तीन तीन चुनाव हारने के बाद जीत जाते हैं।
हम्म हम्म
मीसा भारती का उदाहरण है, दो चुनाव हारी फिर जीत के आ गई।
हम्म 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 नहीं तो उनके पास टिकट देने वाले थे ना, मीसा भारती के पास सबसे बड़ी बात थी कि पिताजी टिकट बांट रहे थे, तीन बार मिल गया, कोई तीन बार टिकट देगा?
कई ऐसे लोग हैं जो चार चार पाँच पाँच, हाँ हाँ हाँ, देखिए, बीमा भारती पूर्णिया चुनाव हार गई, इसका मतलब ये नहीं कि रुपौली भी हार जाएंगी।
हम्म हम्म हम्म
रुपौली में वो बहुत मजबूत हैं और इसीलिए लगातार जीतती रही हैं वहाँ से, और उनके पति वहाँ बहुत मजबूत बाहुबली माने जाते हैं।
हम्म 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 हम्म
तो इसलिए पूर्णिया का चुनाव और रुपौली का चुनाव, इसमें फ़र्क करके देखना होगा।
हम्म
और वहाँ पप्पू यादव उतने ताकतवर नहीं हैं जितना पूर्णिया में थे।
हम्म
वहाँ तो सिर्फ एक ही विधानसभा है, यहाँ तो छः विधानसभा थी पूर्णिया में, तब वो सब जगह से मिला जुला करके जीते।
हम्म हम्म
तो इसलिए ये नहीं कहा जा सकता है कि वो खड़ा हो जाएंगे तो जीत ही जाएंगे उनका उम्मीदवार, मगर ये है कि वहाँ से वो राजद को हराने की पूरी कोशिश करेंगे और इसमें अगर एनडीए उम्मीदवार का समर्थन भी करना पड़े तो वो करेंगे।
हम्म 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 हम्म। अब सवाल ये भी है कि एनडीए से उम्मीदवार कौन होगा? अभी तक तो रुपौली से जदयू की लड़ रही थी बीमा भारती, पाला बदल लिया है। अब अब कल से नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी, चौदह जून से इक्कीस जून आखिरी तारीख है नामांकन की। उम्मीदवार की घोषणा कब तक होगा एनडीए की तरफ से?
देखिए देखिए एनडीए के भीतर मंथन तो चल रहा है प्रत्याशी को लेकर, क्योंकि चैलेंज रूपा ये बीमा भारती भी हैं और पप्पू यादव भी हैं, लेकिन पहले से जो उस इलाके में सबसे ज़्यादा सक्रिय रहे हैं शंकर सिंह, जो लोक जनशक्ति पार्टी के कार्यकर्ता हैं, नेता हैं, और पहले वहाँ से विधायक भी रहे हैं, चुनाव भी लड़ते रहे हैं और कई बार वो माने बहुत कम अंतर से चुनाव हारे हैं।
हम्म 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 नेता है। हम्म तो पहले विधायक भी रह चुके हैं। हम्म हम्म हम्म
तो शंकर सिंह का जो कह सकते हैं उनकी दावेदारी ज़्यादा मजबूत है, वो एनडीए के तरफ से प्रत्याशी हो सकते हैं।
हम्म
दूसरा एक भागलपुर इलाके से जो चर्चित नेता हैं वो जदयू के नेता हैं, बूलो मंडल जिनको कहते हैं।
हम्म
बूलो मंडल भी इस प्रयास में है कि इस बार रुपौली से उनको टिकट मिल जाए और वो वहाँ से चुनाव लड़ें।
हम्म हम्म
लेकिन ये तो तय करना है जदयू को कि माने नीतीश कुमार को करना है कि वो शंकर सिंह को देते हैं या बूलो मंडल को देते हैं।
नीतीश कुमार को। हम्म हम्म हम्म
दरअसल शंकर सिंह लोजपा के करीब हैं। हाल के दिनों में नीतीश कुमार और चिराग पासवान की भी करीबी बढ़ी है, तो और चिराग पासवान की हर बात वो सुन रहे हैं, चाहे वो भी उनकी बात सुन रहे हैं।
हम्म नज़ बहुत ज़्यादा बढ़ी है। हम्म
तो हम लोग उम्मीद कर सकते हैं, क्योंकि एक मजबूत नेता के तौर पर और दो बाहुबलियों की जब लड़ाई होगी तो एक मजबूत बाहुबली वहाँ पर खड़ा होगा, तो शंकर सिंह के चांसेस ज़्यादा हैं।
हम्म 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 हम्म
अब देखिए जदयू क्या फैसला लेती है।
अब आखिरी सवाल एक ले लेते हैं प्रशांत किशोर को लेकर। पार्टी बनाने का ऐलान उन्होंने कर दिया है कि जनसुराज पार्टी बनेगी और 2025 का जो आगामी विधानसभा चुनाव है उसमें वो अपनी ताकत दिखाएंगे, लेकिन गठबंधन को लेकर उन्होंने बड़ी बात कह दी है। तेजस्वी यादव या नीतीश कुमार, किस तरीके से देखते हैं जो उन्होंने बात कही है गठबंधन को लेकर?
गठबंधन को उन्होंने साफ साफ नकार दिया है और उन्होंने कहा है कि वो दो सौ तैंतालीस सीटों पर, यानी सभी सीटों पर लड़ेंगे, अकेले लड़ेंगे, और हार गए तो फिर परिश्रम करेंगे क्षेत्र में और फिर अगली बार ट्राई करेंगे।
हम्म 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 हम्म।
तो ये उनकी मंशा बिल्कुल साफ है और उनके अंदर आत्मविश्वास भी है कि वो अच्छा करेंगे।
हम्म।
और दूसरी जो बड़ी खबर है वो ये है कि आपने भी घोषणा कर दी है आप पार्टी की, वो भी बिहार विधानसभा का चुनाव लड़ेगी और अकेले लड़ेगी बिहार में।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म, बिना गठबंधन के।
बिहार हाँ, बिहार में वो इंडी गठबंधन के साथ नहीं रहेगी, क्योंकि दिल्ली का अनुभव उसका बहुत बुरा रहा और दिल्ली के लोगों ने तो केजरीवाल को जेल में रखने के लिए वोट किया, क्योंकि केजरीवाल प्रचार करते घूम रहे थे कि आप हमारे उम्मीदवारों को जिताइएगा तो हम जेल से बाहर आ जाएंगे, तो उनके उम्मीदवारों को लोगों ने हरा दिया।
हम्म। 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 हम्म।
हरा दिया यानी कि दिल्ली की जनता चाहती है कि वो जेल में रहें।
हम्म। हम्म।
तो संजय सिंह ने आज घोषणा की है कि बिहार में भी हम चुनाव लड़ेंगे और सभी सीटों पर लड़ेंगे।
हम्म। हम्म। पप्पू यादव के साथ प्रशांत किशोर की आजकल नज़दीकियां बड़ी देखी जा रही है, क्या विधानसभा चुनाव में कुछ देखने को मिल सकता है?
नहीं, हमको नहीं लगता है कि प्रशांत किशोर उनकी मदद लेंगे।
हम्म।
वो ज़रूर चाहते होंगे कि उनके साथ जुड़ जाएं, कुछ ये कर लें, कुछ अपने लोगों को वहाँ एडजस्ट करा दें, मगर प्रशांत किशोर के तो लोग सब तय हो गए हैं, उम्मीदवार भी उन्होंने तय कर लिए हैं।
हम्म। एडजस्ट करा लें। हम्म। अच्छा, 243 सीटों पर।
बिल्कुल, वो जो गांव-गांव घूम रहे थे तो यूं ही थोड़े घूम के सिर्फ भाषण कर रहे थे, वो हर जगह संगठन उन्होंने खड़ा कर लिया, हर जगह उम्मीदवार भी चुन लिया है, उनको इशारे इशारे में बता दिया गया है कि आपको चुनाव लड़ना है, तैयारी कीजिए, और लोग तैयारी कर रहे हैं।
हम्म। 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 तैयारी कीजिए। हम्म।
और वहाँ के उनके जो कार्यकर्ता हैं, जो उनके साथ जुड़े हुए हैं, उनको भी मालूम है कि ये आदमी यहाँ से हमारा उम्मीदवार होगा, चुनाव लड़ेगा।
हम्म। ये तो नीतीश कुमार, तेजस्वी यादव जो सबसे बड़े भावी मुख्यमंत्री के उम्मीदवार हैं, वो फिर इन लोगों के लिए तो बड़ी मुश्किल हो जाएगी।
देखिए, राजनीति में किसी का किला ढहते देर नहीं लगती है।
हम्म।
बड़े से बड़े धुरंधर को धूल में मिलते देखा है लोगों ने इस देश ने।
हम्म।
इंदिरा गांधी जैसी दिग्गज राजनेता और वो एकदम हार गई, अटल बिहारी वाजपेयी जैसे लोकप्रिय नेता वो चुनाव हार गए।
हम्म।
तो ये नीतीश कुमार और ये दूसरे नेता और लालू परिवार की क्या हैसियत है?
हम्म।
ये तो कभी भी कोई एक मजबूत नेता खड़ा हो जाएगा, नया नेता खड़ा हो जाएगा, वो हरा देगा, क्योंकि जनता जरूर उबी हुई है, उसके पास कोई विकल्प नहीं है बिहार में, इसलिए लोग मजबूरी में इसको नहीं उसको वोट देते रहते हैं।
हम्म। हम्म।
मगर जनता को ये भरोसा हो जाएगा कि ये आदमी अच्छा कर सकता है, हमारे बेहतरी के लिए कुछ कर सकता है, तो एक क्षण देर नहीं लगेगी मुंह फेरते हुए उनसे, जिनकी आज जय जयकार वो कर रहे हैं, कल मुंह फेर के इधर खड़े हो जाएंगे।
हम्म। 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 तो अब प्रशांत किशोर, आपको लगता है कि बिहार में 243 सीटों पर लड़कर कोई बड़ा करिश्मा कर देंगे? और अगर कोई मान लीजिए सत्ता में नहीं आ पाए, जब किसी को समर्थन देने की जरूरत पड़ी, तो जो आज उन्होंने कहा है कि हम किसी को समर्थन नहीं करेंगे, किसी को गठबंधन, किसी गठबंधन का हिस्सा नहीं बनेंगे, अपने दावे पर खड़े रहेंगे।
निश्चित रूप से प्रशांत किशोर जो कह रहे हैं उसमें है कोई बात है।
हम्म।
प्रशांत किशोर एक नया ट्रेंड चलाना चाहते हैं।
हम्म।
प्रशांत किशोर ये भी चाहते हैं कि जो गठजोड़ की सरकारें बनती हैं वो आखिरकार जनता का अहित ही करती हैं।
हम्म।
तो इस तरह का अगर शुरुआती दौर में ही अगर वो अपने वादों से और अपने सिद्धांतों से वो अगर मुकर गए और पीछे हट गए तो उनको आगे चल के परेशानी होगी और उनको एक लंबी लड़ाई लड़नी है जैसा वो कह रहे हैं। तो बिहार की राजनीति में कोई नया उदाहरण अगर उनको प्रस्तुत करना है, रखना है तो निश्चित रूप से जो कह रहे हैं उस पर वो टिके रहेंगे।
हम्म।
उम्मीद की जा सकती है कि एक ही सवाल उनके उसके पीछे पड़ेगी, वो है बिहार में जाति के आधार पर जो राजनीति होती है और जातिगत समीकरण बैठाकर जो वोट दिए जाते हैं वो प्रशांत किशोर की राह के सबसे बड़े रोड़े साबित होंगे।
की राजनीति। हम्म। हम्म। हम्म।
प्रशांत किशोर की जाति क्या है सबसे पहले यही देखा जाएगा और फिर जब वो जनता के बीच जाएंगे और वोट मांगने लगेंगे तो लोग देखेंगे कि शायद कोई अगड़ी जाति का आदमी कहीं मुख्यमंत्री न बन जाए, तो इसलिए जनता की गोलबंदी शुरू होगी।
हम्म।
तो इन चीज़ों से प्रशांत किशोर कैसे लड़ेंगे इसकी तैयारी भी शायद उन्होंने की होगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन ये एक महत्वपूर्ण बात है कि बिहार में जातिगत समीकरण को बैठाए बिना प्रशांत किशोर आगे नहीं बढ़ पाएंगे। हालांकि वो कई नेताओं को जोड़ रहे हैं। हाल में उन्होंने पॉपुलैरिटी के लिए अक्षरा सिंह को भी जोड़ा था।
हम्म।
अब पप्पू यादव के भी करीब वो जा रहे हैं। पप्पू यादव भी नौजवानों में बहुत पॉपुलर हैं। तो अब देखिए प्रशांत किशोर की क्या रणनीति है, लेकिन वो एक अच्छे राजनीतिक रणनीतिकार तो हैं।
हम्म। देखिए, प्रशांत किशोर रणनीतिकार तो अच्छे हैं, लेकिन अब कितने बड़े और अच्छे राजनेता बनेंगे ये तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन इन सब के बीच बीजेपी की जो आज समीक्षा बैठक है उसकी चर्चा काफ़ी ज़्यादा। पप्पू यादव को रंगदारी मामले में बेल मिल गई और सबसे बड़ी बात है कि पप्पू यादव ने रुपौली विधानसभा उपचुनाव में खूंटा गाड़ दिया है। राजद को फिर झटका देने की उन्होंने तैयारी कर ली है। अब उपचुनाव के लिए नामांकन की प्रक्रिया कल 14 जून से शुरू हो जाएगी, 21 जून तक चलेगी। 10 जुलाई को वोटिंग है और 13 जुलाई को रिजल्ट भी आ जाएगा। आप इस पर क्या राय रखते हैं कमेंट करके ज़रूर बताएं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।